मित्रिता की सीग चेत्रिता था विजे नगर और पड़ोसी राजे अनकपुरम के भी संबन्द कुछ इस समय से खराब चल रहे थे अनकपुरम के कुछ जासुस विजे नगर आकट तोड़ फोर मचाते अब द्रब करते प्रजा परिशान थी राजा ने मंत्री से इसे रोकनी के लिए कहा मंत्री ने सीमा पर चाकर निरक्षन किया अगले दिन आकर बोला महराज सीमा पर उची दिवारे खड़ी कर दी जाएं तभी ये समस्या हल हो सकती है बाकी दरबारियों ने भी उसकी हां में हां मिलाई तेनाली राम चुप था राजा के पूछने पर बोला महराज मंत्री और दूसरी दरबारियों ने जो कुछ जाएं कहा बैसमस्या का आदा हल है आप इजाज़त दें तो मैं पूरा हल बता सकता हूँ राजा ने चौक कर कहा अच्छा बताओ तुम्हारी क्या राय है महराज मेरा तो यह विचार है कि दरबार बनाने की नहीं बलकि हटाने की जरूरत है लोग इधर से उधर आएंगे जाएंगे तो शत्रुता हमेशा के लिए खतम हो जाएगी मंत्री चड़ कर बोला महराज तेनाली राम उची हाक रहे है इन्हें शत्रु की असलियत नहीं पता राजा ने कुछ सोचा फिर तेनाली राम से कहा तुम सीमा रेखा पर सुरक्षा का इंतिजाम देखो शत्रु के जासूस इधर ना आएं यह जिम्मा तुम्हारा है तेनाली राम ने उसे दिन सीमा रेखा पर चौकियां बनवाई सक्त पहरेदारी बेचा दी गई साथी काते जाडियां हचवा कर एक समतल मेदान में सुन्दर मैत्री उद्यान बनवाया फिर पडोसी राजा को संदेश भिजवाया गया आपके यहां से गायक, संगीतकार और कलाकार इस मैत्री उद्यान में आएं तो हमें खुशी होगी अगले पंद्रे दिनों में अंगिनत कभी लेखक कलाकार आए बड़ा अनोखा मेला जुड़ा जिसमें मिलकर गायकों ने दोनों देशों के लोग गीत गाय रित्य और अन्य कारेकरम हुए और सभी ने दोस्ती की कसमे खाई वा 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 क्या बात है उसमें राजा कृष्ण देवराय भी मौचूद थे वे तलीनता से यह अनोखा मेला देख रहे थे कारेकरम खत्म हुआ तो बोले तेनाली राम ने ठीक कहा था आज से दुश्मनी की रेखा खत्म अनंग पुरम के राजा ने वच्चन दिया है कि वे अपने देश में भी ऐसी ही दोस्ती का मेला लगाएंगे तेनाली राम ने सुना तो उसके मुख पर मुस्कान च्छा गई तेनाली राम तुम्हारी सुचबूच का जवाब नहीं अब तो हर कोई तेनाली राम की प्रशंसा कर रहा था बंत्री और दर्बारियों के चहरे देखने लायक थे बहुत खूब वा, वा क्या बात है शिक्षा मैति पूर्ण बहवार से शत्रूबे मित्र बन जाते हैं